इधर किसानों ने करीब एक साल से ज्यादा वक्त से चले आ रहे आंदोलन को खत्म करने का ऐलान किया, तो इस मसले पर राजनीति कहां पीछे रहने वाली थी। सियासी विरोधियों ने मोदी सरकार पर हमला शुरू कर दिया। kisan andolan खत्म हो गया है और विपक्ष के हाथों बड़ा मुद्दा निकल गया है।
आज हम कह सकते हैं कि प्रजातंत्र के एक नए युग की शुरुआत हुई है और मोदी सरकार की हार में ही भारत के प्रजातंत्र की जीत है। पर लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई। एक बड़े संघर्ष की आज शुरुआत है। ये संघर्ष किस बात का है? ये संघर्ष है किसानों को उपज का केवल न्यूनतम समर्थन मूल्य नहीं, लाभकारी मूल्य दिलवाने का। ये संघर्ष है किसानों को 2022 तक आय दुगनी करने के वादे को निभवाने का। साल 2022 में अब केवल 20 दिन रह गए। मोदी जी सत्ता में आए थे और वोट हथियाए थे। किसान की आय 2022 तक दुगनी हो जाएगी इस वादे के साथ। पर सरकारी एनएसओ का आंकड़ा कहता है कि किसान की आय घटकर 27 रुपया प्रतिदिन हो गई, जो प्रतिदिन की मनरेगा मजदूरी से भी कम है। इसलिए सवाल तो पूछना ही होगा और संघर्ष तो करना ही होगा।
सरकार अमली जामा जल्दी पहनाने का काम करेगी। हम बारीकी से बात क्रियान्वयन जो आज माना गया उनको देखेंगे सरकार की ओर से। हम ये भी मैं समझता हूं कि सरकार, हम समझते हैं कि सरकार ने सबक ले लिया होगा इस वर्ग से टकराने का सबक। किसान एक बहुत बड़ा वर्ग इस देश में, उससे टकरा के कुछ नहीं मिलता। और कहीं ना कहीं आज ये सबको समझ में आया होगा कि किसान एक ऐसा वर्ग है जो अपने हकों की रक्षा करना जानता है, उनके लिए लड़ाई लड़ना जानता है। तो आज देश के किसानों को बहुत बहुत मैं बधाई देता हूँ।
ਘਰ ਵਾਪਸੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਜਿੱਤ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨੀ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਤਰਫੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਧਾਈ ਦੇਣਾ।
दिल्ली की सीमाओं पर करीब एक साल से अधिक वक्त से चल रहे आंदोलन को किसानों ने खत्म करने का ऐलान किया, मगर सियासत कहां थमी। kisan andolan के सहारे विरोधी एक तरफ सरकार को घेर रहे हैं। बीते एक साल से देश में किसानों का आंदोलन सरकार के लिए बड़ा मुद्दा रहा है। 5 राज्यों में कुछ महीने बाद विधानसभा चुनाव है। जिन 5 राज्यों में चुनाव है उनमें पंजाब और यूपी जैसा राज्य भी है। ऐसे में किसानों की नाराजगी समझते हुए कृषि कानूनों की न सिर्फ सरकार ने वापसी की, बल्कि आंदोलन को भी सरकार ने खत्म करवाया। चुनाव से पहले एक बड़ा आंदोलन शांत करवाकर सरकार ने मास्टर स्ट्रोक भले चला, लेकिन विपक्ष आसानी से किसानों के मुद्दे को छोड़ने को तैयार नहीं। आंदोलन के दौरान जान गंवाने वाले 700 किसानों की मौत का जवाब विपक्ष सरकार से मांग रहा है। कुल मिलाकर किसानों को सरकार ने तो मना ही लिया है। न्यूज डेस्क रिपोर्ट, Khabrain Abhi Tak.